Hello everyone, welcome to our channel. आज हम पढ़ने वाले हैं भारतीय सामाजिक विचारक। इनको पूर्णतः समाजशास्त्री नहीं कह सकते हैं बल्कि सामाजिक विचारक कह सकते हैं। वो हैं dr bhagwaan das। इनके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में। तो ये जो समाजशास्त्री हैं इनका एक प्रमुख सिद्धांत है सर्वधर्म समभाव का, जो इन्होंने दिया था, वहाँ से एक इनकी थियरी है और बाकी मेन मेन इनका वन लाइनर टाइप में ज़्यादा पूछता है। तो हम उन सभी चीज़ों को कवर अप करते हुए चलेंगे जो भी एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले देख लेते हैं इनकी कुछ फेमस बुक्स जो कि एग्ज़ाम में पूछी जा सकती हैं। पहली बुक है the essential unity of all religion, 1932 में आई थी ये। सेकंड है द साइंस ऑफ इमोशंस, ये आई थी 1921 में। एंड थर्ड आई थी द साइंस ऑफ पीस 1904 में, यानी कि 1904 में आई थी द साइंस ऑफ पीस। उसके बाद द साइंस ऑफ इमोशंस आई थी 1921 में और फिर 1932 में आई थी the essential unity of all religion, जो कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, जो पहली वाली है the essential unity of all religion. ये सर्वधर्म समभाव की बात इसमें इन्होंने करी है, तो ये बुक अगर पूछता है तो ये पूछी जा सकती है। बाकी इनका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है और वन लाइनर कोट्स इनके काफ़ी ज़्यादा पूछे जा सकते हैं, तो उनको थोड़ा सा हम देख लेते हैं। जो dr bhagwaan das थे, इन्होंने दर्शन शास्त्र को माना कि ये जीवन की समस्याओं को हल कर सकता है। दर्शन शास्त्र के द्वारा यानी फिलॉसफी के द्वारा, दार्शनिक विचारों के द्वारा हम अपनी जो लाइफ की प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम अंतिम सत्य तक कैसे पहुंच सकते हैं? फिलोसफिकल चीज़ों के द्वारा, दार्शनिक सोच के द्वारा। अंतिम सत्य यानी कि परमात्मा या जो हमारा आत्मा है, तो आत्मज्ञान हमें तभी प्राप्त होगा जब हम आ, एकदम अपने आप को जो ये संसार है इससे विस्मृत कर दें। तो दर्शन, दार्शनिक विचारों द्वारा या दर्शन शास्त्र के द्वारा जीवन की समस्याओं को भी सॉल्व किया जा सकता है और उसके द्वारा अंतिम सत्य तक भी पहुंचा जा सकता है। dr bhagwaan das ने भारतीय पाश्चात्य दर्शन में समन्वय स्थापित करने की कोशिश करी। मतलब जो इंडियन फिलॉसफी है और जो वेस्टर्न फिलॉसफी है उसमें कोशिश करी कि सामंजस्य हो सके, दोनों को अलग-अलग नहीं करने की कोशिश करी। वैसे ज़्यादातर जो विचारक हैं वो दोनों को अलग मानते हैं। जो वेस्टर्न विचारक है वो मानते हैं कि भारतीय दर्शन उतना उत्कृष्ट अवस्था में नहीं था, लेकिन उन्होंने कहा ऐसा नहीं है। भारतीय दर्शन, भारतीय विचारक ने जो बातें कही हैं बहुत ही उन्नत, बहुत ही उत्कृष्ट अवस्था में रहा है। ये सब चीज़ें यहाँ पे बहुत अच्छी दशा में रही हैं। तो इन्होंने समन्वय करने की कोशिश करी western philosophy and Indian philosophy के बीच में।
इन्होंने पूर्ण स्वतंत्रता के विचार का समर्थन किया। देखो जब भारत आज़ाद नहीं था तो उस टाइम पे दो विचारधाराएं थी। एक कहता था कि हमें स्वतंत्रता मिल जाए, चाहे वो अर्ध स्वतंत्रता ही मिल जाए, ठीक। लेकिन आ, कुछ जो थे विचारक वो मानते थे कि पूर्ण स्वतंत्रता मिले, क्योंकि अगर हम हम आपको परमिशन दे दें कि आपको इतने बजे से इतने बजे यहाँ यहाँ जाना है और ये ये काम करना है, एक तरीके से आप हमारे अंडर में ही हो, हम आप पे शासन कर रहे हैं। तो ये विचारक मानते थे कि हमें पूर्णतः स्वतंत्रता मिलनी चाहिए, हम पे शासन हमारे ही देश के लोग करें, कोई बाहरी व्यक्ति नहीं। तो पूर्ण स्वतंत्रता या पूर्ण स्वराज्य के विचारों के पक्ष में थे ये, ठीक है। पूर्ण स्वतंत्रता के विचार का समर्थन किया इन्होंने। वर्ण व्यवस्था को dr bhagwaan das ने माना कि ये बहुत ही एक अच्छी व्यवस्था थी। वर्ण व्यवस्था जो कि अभी जैसे जाति व्यवस्था पाई जाती है, वैसे ही प्राचीन काल में वर्ण व्यवस्था थी जिसमें चार वर्ण होते थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, और इनके काम बटे होते थे। कामों का बंटवारा था कि ब्राह्मण जो है वो ज्ञान देने का कार्य करेंगे, यज्ञ करने कराने का कार्य करेंगे, दान लेंगे, दान देंगे, ये सब करेंगे। क्षत्रिय समाज की रक्षा करने का कार्य करेंगे, वैश्य लोग जो हैं वो व्यापार करके समाज के भरण पोषण से संबंधित चीज़ें जो होंगी वो करेंगे, जो शूद्र होंगे वो सेवा करने का कार्य करेंगे, उनको सेवक माना गया। तो ये एक अच्छी व्यवस्था क्यों है? क्योंकि ये जो व्यवस्था है ये गुणों पर आधारित थी। व्यक्ति का जैसे गुण होते थे, उसके जैसे मनोभाव होते थे, उसके जैसी प्रवृत्ति होती थी, उसको उसी वर्ण में स्थान दे दिया जाता था और ये एक तरीके की खुली व्यवस्था थी। बहुत सारे ऐसे महापुरुष रहे हैं जो कि क्षत्रिय हुए और बाद में उनको ब्राह्मण की कैटेगरी का दर्जा प्राप्त हुआ। मतलब ये जो व्यवस्था थी ये जन्म पे आधारित नहीं थी। जो जाति है अभी के टाइम में ये जन्म पे आधारित है। एक जाति में आपने जन्म ले लिया तो पूरे ज़िंदगी आप चाहे जितने ही अच्छे कर्म कर डालो, चाहे जितनी चीज़ें आप अचीव कर लो, लेकिन आपकी वो जाति से पीछा नहीं छूट सकता। लेकिन जो वर्ण व्यवस्था थी तो इन्होंने कहा ये एक उत्तम व्यवस्था थी। इनका मानना था कि जो जाति व्यवस्था है इसमें जाति का निर्धारण व्यक्ति के प्रकारों या कर्मों के द्वारा होना चाहिए। जो कुछ समाज में हम करते हैं, जो हमने अचीव किया है, हमारी जाति का निर्धारण उसके अनुसार होना चाहिए। जैसे कि पहले होता था वर्ण व्यवस्था में, तो वैसे ही इन्होंने कहा कि जाति व्यवस्था में भी वही चीज़ लागू करनी चाहिए कि जिस व्यक्ति के जैसे कर्म हो, जिस तरीके की उसकी अचीवमेंट हो, उसको उस वर्ण का सदस्य मानना चाहिए। तो ये चीज़ का समर्थन इन्होंने किया। इन्होंने कहा कि न्यायोचित ढंग से समन्वित स्वाभाविक व्यावसायिक वर्गों के समाज की अवधारणा इन्होंने इसका समर्थन किया। मतलब जहाँ पे सभी को न्याय मिल सके, सभी लोग समन्वित रूप से रह सकें और स्वाभाविक व्यवसायिक वर्ग हो। ऐसा नहीं है कि व्यवसाय के आधार पर वर्ग बन गए तो एक वर्ग को ऊंचा, दूसरे वर्ग को नीचा और फिर आपस में शोषण, आपस में संघर्ष वाली चीज़ें। तो इन्होंने कहा वो नहीं होना चाहिए। ऐसी व्यवसायिक व्यवस्था हो जहाँ पर ठीक है कोई ऊंच नीच तो होगा ही, लेकिन उनमें शोषण और संघर्ष वाली बात ना हो, न्यायोचित हो, सभी को बराबर न्याय मिले, मतलब सभी लोग कोई भी उत्पादन कर सकता है, कोई भी उपभोग कर सके और समन्वित व्यवस्था हो, संघर्ष भी ना हो। तो न्यायोचित ढंग से समन्वित स्वाभाविक व्यवसायिक वर्गों के समाज की अवधारणा का इन्होंने समर्थन किया। और इन्होंने बताया कि श्रम विभाजन के आधार पर अधिकार एवं कर्तव्य पुरस्कारों का वितरण सामयिकता के आधार पर होना चाहिए। मतलब आ, हमने कामों को बांट दिया, जैसे वर्ण व्यवस्था में होता था कि काम सभी के बटे होते थे तो हमने कामों को बांट दिया। कामों के बटे होने के अनुसार ही जिसके जैसे काम होंगे उसको वैसे अधिकार मिले, उसको वैसे ही कर्तव्य पूरे करने हैं। और जो अपने कार्यों को अच्छे तरीके से कर रहा है, फिर चाहे वो जो भी कार्य हो, तो उसको पुरस्कार मिलना चाहिए। ठीक, तो समय समय पर पुरस्कार उसको मिलना चाहिए। पुरस्कार वो किसी भी तरीके का हो सकता है, उसको समाज में उच्च परिस्थिति दे दी जा सकती है, उसको प्रशंसा के माध्यम से उसको पुरस्कृत किया जा सकता है, या फिर उसको आर्थिक स्थिति उसकी बेहतर की जा सकती है। मतलब किसी भी तरीके से समाज उसको पुरस्कृत करे। और श्रम विभाजन यानी कार्यों का बंटवारा होना चाहिए। वैसा नहीं होना चाहिए कि कोई किसी का शोषण करने लगे, न्यायोचित ढंग से होना चाहिए, जैसे कि वर्ण व्यवस्था में पुराने समय में होता था। जो dr bhagwaan das हैं ये थियोसोफिकल सोसाइटी से संबंधित थे। ये क्वेश्चन बन सकता है कि ये किस आ, समाज या किस सोसाइटी से संबंधित थे, तो थियोसोफिकल सोसाइटी से संबंधित थे ये। इन्होंने कहा कि धर्म और विज्ञान एक दूसरे के पूरक हैं। मतलब ऐसे माना जाता ना कि धर्म और विज्ञान अलग हैं। अगर हम धर्म को मानेंगे तो विज्ञान को नहीं मानेंगे, विज्ञान को मानेंगे यानी तार्किकता को मानेंगे तो धर्म को नहीं मानेंगे। लेकिन dr bhagwaan das ने कहा कि धर्म और विज्ञान एक दूसरे के पूरक हैं, एक दूसरे के बिना अधूरे हैं, इन दोनों को हम अलग नहीं कर सकते हैं। ये एक दूसरे की अपने वैचारिकी के माध्यम से सहायता करते हैं। वैज्ञानिक विचारों का प्रभाव बढ़ने के साथ ही विभिन्न धर्मों के बीच में सामंजस्य बढ़ने लगता है। अच्छा, ये बात इन्होंने एक बहुत अच्छी चीज़ बताई कि जितना ज़्यादा लोग तार्किक होंगे, जितना ज़्यादा वो वैज्ञानिकता को मानेंगे, उतना ही ज़्यादा विभिन्न धर्मों के बीच जो समानता की भावना है, जो सहिष्णुता की भावना है, जो सामंजस्य देखने को मिलता है, वो बढ़ेगा। तो ये कोटेशन पूछ सकता है कि किसका मानना था कि वैज्ञानिक विचारों का प्रभाव बढ़ने के साथ विभिन्न धर्मों के बीच सामंजस्य बढ़ेगा। तो ये किसका मानना था? ये मानना था dr bhagwaan das का कि जितनी अधिक वैज्ञानिकता आएगी, जितना अधिक वैज्ञानिक विचारों का प्रभाव बढ़ेगा, उतना ही अधिक धर्मों के बीच सामंजस्य या फिर जो समानता है या जो भाईचारा है वो चीज़ आने लगेगी।
इन्होंने दिया सर्वधर्म समभाव का कॉन्सेप्ट, ये इंपॉर्टेंट है, बाकी तो वन लाइनर ही है। तो ये क्या होता है थोड़ा सा इसको समझते हैं। तो 1930 में हुई प्रथम अखिल एशियाई शैक्षणिक सम्मेलन, ठीक, क्या हुआ? अखिल एशियाई शैक्षणिक सम्मेलन 1930 में, जहां पर जो कि ये हुआ था बनारस में, और बनारस में ही इन्होंने ये अवधारणा प्रतिपादित करी सर्वधर्म समन्वय की। इन्होंने कहा कि जीवन, प्रकाश और शक्ति, ये तीन चीज़ें सभी धर्मों में समान है। मतलब जीवन यानी आत्मा हो गई, और प्रकाश आप ईश्वर से ले लो या फिर जो जो एक अंतिम सत्य है उससे ले लो, शक्ति कोई भी जो अलौकिक शक्ति है। तो ये जीवन, प्रकाश और शक्ति ये सभी धर्मों में समान है। सत्य सर्वत्र एक और समान है, मतलब जो सच है वो सभी धर्म एक ही चीज़ बताते हैं कि अंतिम सत्य कौन है? ईश्वर है। ईश्वर तक ही पहुंचना है, चाहे आप हिंदू धर्म में जाओ, चाहे आप मुस्लिम धर्म में जाओ, चाहे आप ईसाई हो, चाहे सिख हो, सभी धर्म हमें यही बताते हैं कि सत्य क्या है, अंतिम सत्य है ईश्वर। अब ईश्वर के नाम अलग हो सकते हैं, अब वो नामांकरण किसने किया? यहाँ पर किया गया, लोगों ने किया। भगवान ने ऐसा कोई बंटवारा करके नहीं भेजा है कि तुम हिंदू हो तुम मुस्लिम हो, ये तो यहाँ पर लोगों ने बंटवारा कर दिया। तो ये लोगों के द्वारा बनाई गई दीवारें हैं। तो इन्होंने कहा कि सभी धर्म समान है, सत्य सर्वत्र एक और समान है। मुख्य सत्य क्या है? मानवता है कि मैं भी इंसान हूँ, तुम भी इंसान हो, कोई दूसरे धर्म का व्यक्ति है वो भी इंसान है। तो जब सभी इंसान हैं तो मतलब सभी समान है। तो अंतिम सत्य क्या है? मानवता। dr bhagwaan das ने बताया कि जो धार्मिक संकीर्णता है और अहमवाद है, इसको अगर हम नियंत्रित कर लें तो हम सर्वधर्म समभाव की ओर बढ़ सकते हैं। क्योंकि जो संकीर्णता की भावना होती है, हम किसी दूसरे धर्म की भावनाओं को एक्सेप्ट ही नहीं कर पाते, हम सिर्फ मानते हैं कि हमारा ही धर्म अच्छा है। तो ये कहलाती है संकीर्णता। अपने धर्म को अच्छा मानो, लेकिन ऐसा नहीं कि आप दूसरे का अपमान करने लगो। मतलब हमने खुद को अच्छा माना तो हम दूसरे का भी सम्मान करें, अपमान नहीं करें। ये माने कि हाँ सभी का समान अस्तित्व है, इस चीज़ को स्वीकार करें। लेकिन हम क्या करते हैं, अहमवाद हमारे अंदर आ जाता है कि हमारी संख्या बाहुल्य है या फिर हमारा धर्म पुरातन है या कुछ भी, कोई भी चीज़, और हमारे अंदर धार्मिक संकीर्णता भी आ जाती है। तो ये चीज़ को हमें थोड़ा सा हटाना चाहिए। वैसे अगर देखा जाए तो जो भारतीय संस्कृति है, यहाँ पर ये चीज़ इतना ज़्यादा नहीं देखने को मिलती है। भारतीय संस्कृति सभी को समाहित किए हुए है, चाहे वो कोई भी धर्म के लोग हों, किसी भी संप्रदाय के लोग हों, सभी को यहाँ पर बराबर का स्थान मिलता है, बराबर का सम्मान मिलता है। सभी लोग सह अस्तित्व के साथ में यहाँ पे रहते हैं। तो यदि हम धार्मिक संकीर्णता और अहमवाद को नियंत्रित कर लें तो हम धार्मिक संभाव की ओर बढ़ सकते हैं। हमें सभी धर्मों को समान रूप से महत्व देना चाहिए और ये चीज़ एक्सेप्ट कर लेनी चाहिए कि सभी का अस्तित्व है, उनका अपना एक विशिष्ट अस्तित्व है। अब जब ये चीज़ आप मान लेते हो कि सभी का अपना विशिष्ट अस्तित्व है तो आपके लिए चीज़ें आसान हो जाती हैं। जब आप ये मानते हो कि सारे धर्म हमारे ही धर्मों के अनुसार कार्य करें, तब चीज़ें दिक्कत करती हैं। तो उनकी विशिष्टता को हमें स्वीकार करना चाहिए और हमें अगर जो हमारा अंतिम सत्य है, जो वास्तविक सत्य है, वहाँ तक पहुँचना है तो हमको सार्वभौमिक धर्म की ओर प्रयासरत रहना होगा। एक ऐसा धर्म जो कि मानवता पे आधारित हो, जो इंसान इंसान की हेल्प करे। ऐसा नहीं है कि धार्मिक जंजीरों में बाँध दिया, उसमें आपस में ही लड़े मरे जा रहे हैं, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। इसी से क्या होता है, इसी से बाद में विश्व शांति और कल्याण की स्थापना हो सकती है। क्योंकि अगर सभी धर्म मान लें कि सिर्फ हम अपने का ही उत्थान करेंगे तो फिर आपस में ही वो लोग लड़ने लगेंगे, आपस में ही संघर्ष होने लगेंगे। देखते नहीं है सांप्रदायिकता कितनी ज़्यादा फैल जाती है। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। हमें मानना चाहिए कि जितना धर्म हमारा अच्छा है उतना ही दूसरे का भी है, सभी का समान सह अस्तित्व है। इस फीलिंग के साथ में हमें कार्य करना चाहिए, तो इससे विश्व शांति और कल्याण की भावना को प्रोत्साहन मिलेगा। यही इन्होंने बताया जो बनारस का सम्मेलन था, अखिल एशियाई शैक्षणिक सम्मेलन 1930, इसमें तो इसी को कहा गया कि सर्वधर्म समन्वय की अवधारणा इन्होंने प्रतिपादित करी। फिर कुछ वन लाइनर कोट्स हैं जो कि इन्होंने दिए। भगवान दास ने कहा कि सामाजिक दर्शन और राजनीति को एक दूसरे से पृथक नहीं किया जा सकता, वो एक दूसरे के अभिन्न अंग हैं। मतलब अगर हम सोचें कि जो हमारा जो सामाजिक दर्शन है और जो पॉलिटिक्स है, इन दोनों को हम अलग-अलग रख करके कार्य करें तो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो चीज़ समाज में होती है वो राजनीति को इफेक्ट करती है, वो हमारे विचारों को इफेक्ट करती है, और जो राजनीति में हो रही होती है, राजनीतिक उथल-पुथल यदि हो रही है तो हमारे विचार भी उससे इफेक्टेड होंगे, हमारा सामाजिक जीवन भी उससे इफेक्टेड होगा। तो ये दोनों एक दूसरे से अभिन्न, एक दूसरे के अभिन्न अंग है, भिन्न नहीं हो सकते। इन्होंने बताया कि सामाजिक संरचना और संगठन को जो मनु है, मनुस्मृति वाले मनु, उनके विचारों के आधार पर संचालित करना चाहिए। जो मनुस्मृति है, हमारा जो एक पौराणिक ग्रंथ है हिंदू धर्म का, तो इन्होंने कहा कि सामाजिक संरचना एवं संगठन को मनुस्मृति के विचारों के आधार पर संचालित करना चाहिए। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जो वर्ण व्यवस्था है, जो आश्रम व्यवस्था है, वो इतनी अच्छी थी, वास्तव में अगर देखो तो वो बहुत अच्छी थी, क्योंकि वर्ण व्यवस्था गुणों पर आधारित थी। आश्रम व्यवस्था में व्यक्ति के जीवन के पड़ावों को निर्धारित कर दिया गया, उसके कर्तव्यों की ओर। तो ये सब चीज़ें क्या बताती हैं कि कर्तव्यों का पालन करो और बाकी चीज़ें तो खुद से ही सही हो जाएँगी। तो हमें जो सामाजिक संरचना है, संगठन है, इसको मनु के विचारों के आधार पर संचालित करना चाहिए। ये चीज़ का समर्थन डॉक्टर भगवान दास ने किया।
तो ये इनके कुछ प्रमुख सिद्धांत थे, इनको अच्छे से समझ लीजिए, नोट कर लीजिए और उसके बाद शाम को जब क्विज होगी तो उसको भी सॉल्व करना, आपका ये टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और एनसीईआरटी मैंने पूछा था, अभी कुछ बच्चे बता रहे हैं कि स्टार्ट ही किया है, तो बच्चा उसको थोड़ा सा जल्दी जल्दी खींचो, क्योंकि ग्यारह के दो पार्ट हैं, फिर बारह के दो पार्ट हैं, वो दोनों आपको पढ़ने हैं, फिर एक दो बुक्स और जो मैंने पीडीएफ भेजे हैं वो भी आपको पढ़ना है। तो ये सब चीज़ें जितना ज़्यादा देखो आप पढ़ते जाओगे उतना ही ज़्यादा आपकी समाजशास्त्री समझ अच्छी होती जाएगी। अब अभी क्या है, अभी आपके पास प्रेशर नहीं है एग्ज़ाम का, जब एग्ज़ाम का प्रेशर आ जाएगा तो आप चीज़ें ज़्यादा अच्छे से नहीं कर पाओगे। तब क्या होता है कि मैम इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बता दो, बस उतना ही कवर कर लें, तो इम्पोर्टेंट क्या होगा, फिर नोट्स ही इंपॉर्टेंट रह जाएंगे, तो सिर्फ आप नोट्स पढ़ पाओगे, बुक्स पढ़ने का टाइम नहीं बचेगा। अभी आपके पास जो ये एक्सेस टाइम मिल रहा है, इसमें नोट्स के साथ में अगर आपको एक्स्ट्रा टाइम कर पा रहे हो तो आप बुक्स पढ़ लो, बेटर रहेगा, क्योंकि उससे एक अंडरस्टैंडिंग आ जाएगी। क्योंकि जो आपका कंपटीशन है वो काफ़ी हाईली क्वालिफाइड लोगों के साथ में होने वाला है, पीएचडी करने वाले लोग भी वहाँ पे आएंगे, नेट क्वालिफाइड बच्चे भी आपको वहाँ पे मिलने वाले हैं। तो अब मैं ये आपको डरा नहीं रही हूँ, बल्कि आपको एक वास्तविकता का अनुभव करवाने की कोशिश कर रही हूँ, ताकि आप लोग उस तरीके से प्रिपेयर होके जाओ कि आपको किन लोगों से कंपटीशन करना है। क्योंकि होता ना कि हमारे जब हमें पता होता है कि हमें प्रतिद्वंदिता करनी किससे है, एक्चुअल में हमारा कंपटीशन किससे है, तो जा कर के हम उससे पार पा सकते हैं। दूसरा ये थोड़ा सा जो तदर्थ वाला मैटर चल रहा है, ये भी कुछ कुछ इशू कर सकता है मे बी, बट नहीं करना चाहिए। होप्स हो कि हम अच्छे की ही आशा करते हैं, बट आपका जो टारगेट होना चाहिए वो 120 होना चाहिए, और वो तभी होगा जब आप नोट्स के साथ साथ बुक्स और आपकी बेसिक जो अंडरस्टैंडिंग है वो काफ़ी अच्छी होगी। मैं कुछ बच्चों को देख रही हूँ जिनकी समझ बहुत अच्छी होती जा रही है, वो लोग एक्सप्लेन बहुत अच्छा कर पा रहे हैं, तो बाकी लोग भी प्रयास करते रहिए। और जिन लोगों का अंडरस्टैंडिंग अच्छी है तो ऐसा नहीं है कि वो अपना प्रयास करना छोड़ दे, उस चीज़ को और बेहतर करने की कोशिश करिए। और आपको लेक्चरर बनना है तो एज ए लेक्चरर पढ़ने की कोशिश करिए, एज ए लेक्चरर चीज़ों को समझने की, चीज़ों को एक्सप्लेन करने की कोशिश करिए, सारी चीज़ें बहुत ही ईजिली आपको समझ में आ जाएंगी और सारी चीज़ें आप बहुत अच्छे से कर पाओगे। तो ऐसे ही पढ़ते रहिए, अपने गोल की तरफ आगे बढ़ते रहिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.